हेलो दोस्तों, आज वीडियो में करेंगे हरियाणा की दिसंबर करंट अफेयर 2022 की। ओके 2022 की जो है वो करंट अफेयर आज हम स्टार्ट करेंगे दिसंबर मंथ की। ओके, ध्यान से देखेंगे और इसको जो है वो याद करेंगे। सबसे पहले है कि तीन ज़िलों में 100 परसेंट जो है नल कनेक्शन दिए गए हैं। ठीक है, तीन ज़िले हैं, इनमें जो है वो हरियाणा में 100 परसेंट जो है हर घर में जो है वो जो है हर एक घर के नल में जो है वो जल पहुँचाने का काम किया है हरियाणा सरकार ने। सबसे पहले ये देखेंगे कि ये किस योजना के तहत हरियाणा सरकार ने किया है। ये सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम है, भारत सरकार की एक योजना है हर घर में जल। हर घर में जल जो है जो 2019 में लॉन्च हुई थी बाय पीएम मोदी, तो उस योजना के तहत जो है तीन जिलों में हरियाणा सरकार ने हर जल में, हर नल में जल जो पहुँचाने का काम किया है। और वो कौन-कौन से ज़िले हैं? अम्बाला, रोहतक और फरीदाबाद। ये तीन ज़िले हैं जी, अम्बाला, रोहतक और फरीदाबाद। इनमें जो है वो हरियाणा सरकार ने जल पहुँचाने का काम किया है। ठीक है, और ये कब लॉन्च हुई थी जी स्कीम? 2019 में बाय पीएम मोदी। उसके बाद है गुरुगांव, गुरु, गुरुग्राम ज़िले की खुद की मेट्रो जो है वो मिल चुकी है गुरुग्राम ज़िले को। और ये कितने लंबी है? ये लगभग अट्ठाईस पॉइंट पाँच किलोमीटर लंबी है जी ये। ठीक है, और गुरुग्राम ज़िला ऐसा पहला ज़िला बना है जिसकी खुद की मेट्रो है। ये बात किसकी है जी? हरियाणा की है ये, याद रखना। उसके बाद है हरियाणा की पहली महिला ड्रोन पायलट जो है, इनका नाम हमको बताना है कि इनका नाम क्या है। हरियाणा की पहली महिला ड्रोन पायलट, अभी आप मैं इनका नाम बताता हूँ। इनका नाम है जी निशा सोलंकी। इनका नाम क्या है? निशा सोलंकी। इनका नाम है जी निशा सोलंकी, हरियाणा की पहली महिला ड्रोन पायलट है। ठीक है, और जो ड्रोन है कि जो ड्रोन से जो है स्प्रे होगा, इस तरीके की जो ट्रेनिंग है वो कहाँ पे दी जाती है जी? करनाल में दी जाती है। ठीक है, आप याद रखोगे। प्रति कृषि परिवार औसत आय में हरियाणा देश में तीसरे स्थान पर रहा है। मतलब कृषि से जो आय है उसके हिसाब से अगर हम देखते हैं कि पर फैमिली पे जो है वो जितनी इनकम मिलती है, कितनी बनती है, कितनी कमाते हैं, उस हिसाब से हरियाणा किस नंबर पे है पूरे इंडिया में? वो तीसरे नंबर पे है। पहले पे है जी मेघालय, दूसरे पे है हमारा पड़ोसी पंजाब, और फिर तीसरे पे कौन आ जाता है जी? हरियाणा आ जाता है। ओके, चलिए उसके बाद है हरियाणा में एससी आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं। ये क्वेश्चन जो है वो इम्पोर्टेंट है। ठीक है, हरियाणा में एससी आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं जी रविंद्र बलियाला।
रविंद्र बलियाला, मैं इसको हिंदी में भी लिख देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। रविंद्र बलियाला जो है वो क्या है, हरियाणा में एससी आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं। उसके बाद है Haryana wins India agri business best state award. ये इस अवार्ड का ही आप नाम याद रखोगे, India agri business best state award किसने जीता है जी? हरियाणा ने जीता है। उसके बाद है हरियाणा में पाँच जिलों में स्वदेश दर्शन 2.0 में शामिल किया गया है। स्वदेश दर्शन का मतलब ये है एक्चुअली इसके तहत जो है वो जिन जिलों को सिलेक्ट किया जाता है उसमें जो है थोड़ा सा पर्यटन को बढ़ावा दिया जाता है, ठीक है। इन पाँच ज़िले ये कौन कौन से हैं, बिल्कुल ऊपर से चलेंगे हम, पंचकूला है, यमुनानगर है, कुरुक्षेत्र है, फिर लास्ट में आ जाते हैं डायरेक्ट फरीदाबाद है और फिर महेंद्रगढ़ है। ये पाँच ज़िलों को जो है स्वदेश दर्शन 2.0 में शामिल किया गया है। हरियाणा का पहला अत्याधुनिक मॉडर्न है जी world skill centre. World skill centre कहाँ पे मिलेगा जी? गुड़गांव में मिलेगा। अत्याधुनिक का मॉडर्न है तो गुड़गांव बहुत ज़्यादा एडवांस है हरियाणा में compare to all other district, तो इस वजह से आप डायरेक्ट आंसर आओगे गुड़गांव पे लगा के। हरियाणा की सभी यूनिवर्सिटी में एक प्रोग्राम है जी आरपीएल के नाम से। ये जो है वो कहाँ से लिया गया है? विश्वकर्मा कौशल यूनिवर्सिटी से ये लिया गया है और ये कहाँ पे है जी? ये पलवल में है। तो ये जो आरपीएल प्रोग्राम है जो विश्वकर्मा कौशल यूनिवर्सिटी से लिया गया है, ये सभी यूनिवर्सिटी में क्या होगा, लागू होगा। अब ये देखो जी आरपीएल की फुल फॉर्म क्या है। आरपीएल की फुल फॉर्म है recognition of the pure learning. आप ये दो चीज़ें जो हो याद रखोगे कि आरपीएल की डायरेक्ट फुल फॉर्म आ सकती है और क्वेश्चन आ सकता है कि इनमें से क्या चीज़ सभी यूनिवर्सिटी में लागू हुई है, तो आपका आंसर आएगा जी आरपीएल। कहाँ से आया है? विश्वकर्मा कौशल यूनिवर्सिटी कहाँ पे है? पलवल में है। उसके बाद है ऑनलाइन राशन कार्ड बनाने वाला हरियाणा जो है वो देश का पहला राज्य बना है, ठीक है। ये तो आप आजकल काफ़ी चर्चा में है, ठीक है, कि ऑनलाइन राशन कार्ड बनने लगे हैं। परिवार पहचान पत्र से उठा करके अपने आप किसी के पीले किसी के कैसे जो है वो राशन कार्ड सरकार बना रही है। उसके बाद है जैसे कि आपको पता है कि हरियाणा में अब तक सिर्फ तीन पुलिस कमिश्नरी हैं, एक है फरीदाबाद, दूसरी गुड़गांव, तीसरी है पंचकुला अम्बाड़ा में, ठीक है। अब जो है वो चौथी पुलिस कमिश्नरी आई है, चौथी आई है जी कहाँ पे? सोनीपत ज़िले में। अब आपको चार याद करनी पड़ेंगी पुलिस कमिश्नरी, फरीदाबाद, गुड़गांव, पंचकुला अम्बाड़ा, एक ये है जी और एक आ गई जी आपकी सोनीपत ज़िले में।
उसके बाद है स्टेट फ्लैगशिप स्कीम अवार्ड के तहत जो है वो दो बंदों को जो है वो ये स्टेट फ्लैगशिप अवार्ड मिला है। ये मिलता है जी अच्छा काम करने से, है ना, स्टेट फ्लैगशिप अवार्ड मिलता है। ये है जी सुशील कुमार हैं और एक रुचि सिंह बेदी हैं, इनको ये अवार्ड मिला है। ये अवार्ड इनको मिला है जी पच्चीस दिसंबर को। पच्चीस दिसंबर को क्या होता है? पच्चीस दिसंबर को गुड गवर्नेंस डे मनाया जाता है। मतलब जो गवर्नेंस को अच्छा करने के मुहिम में अपना कदम बढ़ाएगा, अच्छा काम करेगा, उसको ये जो है स्टेट फ्लैगशिप स्कीम अवार्ड जो है उसको दिया जाएगा। उसके बाद है 2023 को हरियाणा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी, याद रखना। 2023 को हरियाणा सरकार ने अंत्योदय आरोग्य आरोग्य वर्ष जो है इसके रूप में सरकार इसको मनाएगी। हरियाणा सरकार जो है 2023 को अंत्योदय अंत्योदय आरोग्य वर्ष के रूप में 2023 को मनाने जा रही है। और हरियाणा सरकार इंटरनेशनली अगर हम बात करते हैं, मोटे अनाजों का वर्ष जो है 2023 को मनाएगी। किसका मनाएगी जी? मोटे अनाजों का 2023 को। 2023 को मोटे अनाजों का वर्ष। और मोटे अनाज में मुख्यतः बाजरा, बाजरे से रिलेटेड। ओके, आप ये बात याद रखोगे। अच्छा, हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी का एक कृषि विज्ञान केंद्र है जो महेंद्रगढ़ में है, उसको देश में जो है सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार मिला है कि कृषि विज्ञान केंद्र कौन सा है जो सर्वश्रेष्ठ है पूरे देश में, तो ये महेंद्रगढ़ का है। किसके अंडर में आता है जी? हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो हिसार में है। उसके बाद है vice chancellor of the year का अवार्ड मिला है जी टंकेश्वर कुमार को। ये किस यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर है? ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर है जो कहाँ पे है? हरियाणा में महेंद्रगढ़ जिले में है। उसके बाद है एक अल्ट्रा मैराथन हुई है जी कहाँ पे? साउथ अफ्रीका में, याद रखना। उसमें जो है वो पदक जीतने वाले पहले ऑफिसर बने हैं। कौन बने हैं जी? मुकेश यादव। ये कहाँ से हैं? ये महेंद्रगढ़ से हैं, याद रखना। ये साउथ अफ्रीका में हुई थी अल्ट्रा मैराथन, मुकेश यादव ने पदक जीता। कहाँ से है? महेंद्रगढ़ से हैं। और इनको जो मिला है पदक उसको क्या बोलते हैं? रॉबर्ट मत्सली मेडल इसको बोलते हैं। इनको कौन सा मेडल मिला है जी? रॉबर्ट मत्सली। डायरेक्ट क्वेश्चन ये आ सकता है, मुकेश यादव को अल्ट्रा मैराथन में कौन सा अवार्ड मिला है? आंसर आएगा रॉबर्ट मत्सली। रॉबर्ट मत्सली किसको मिला है? मुकेश यादव को। कहाँ पे खेली गई थी जी? साउथ अफ्रीका में। क्या थी ये? अल्ट्रा मैराथन थी। उसके बाद ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा, हरियाणा साहित्य अकादमी ने आजीवन साहित्य साधना सम्मान के लिए किसको जो है वो चुना है? रोहित यादव को चुना है हरियाणा साहित्य अकादमी ने आजीवन साहित्य साधना सम्मान के लिए।
उसके बाद अब 15 अगस्त 2023 को, जैसा कि आपको पता है, नशा काफ़ी बढ़ चुका है और जो सिरसा है वो काफ़ी ज़्यादा पंजाब से लगा हुआ है, ठीक है। तो सिरसा को जो है 15 अगस्त 2023 तक कम्प्लीटली जो है नशा मुक्त करने का सरकार ने निर्णय लिया है। उसके बाद है टीचरों को मिला है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी के जो टीचर हैं उनको global hospitality and tourism leadership का अवार्ड मिला है, ठीक है, याद रखोगे आप बस ये। उसके बाद है जी विनेश फोगाट से रिलेटेड एक है, इन्होंने दो मेडल जीते हैं और ये मेडल जीतने के बाद ये पहली भारतीय महिला बनी है जिसने वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में दो अवार्ड जीते हैं, दो मेडल जीते हैं। याद रखना कौन है जी, विनेश फोगाट है। उसके बाद है national ambassador of Nikshay Mitra and TB free India, ये इंपॉर्टेंट, टीबी फ्री इंडिया के नेशनल एम्बेसडर कौन है जी, दीपा मलिक है। इंपॉर्टेंट है, दीपा मलिक किसकी है जी, निक्षय मित्र और टीबी फ्री इंडिया के। उसके बाद है हरियाणा का पहला post office export centre, post office export centre कहाँ पे खुला है जी, यमुनानगर में। उसके बाद है T twenty blind world cup start हुआ जी, कहाँ पे शुरू हुआ है ये, ताऊ देवीलाल स्टेडियम में शुरू हुआ है ये, याद रखना आप। ताऊ देवीलाल स्टेडियम कहाँ पे है जी, पंचकूला में है, याद रखोगे। उसके बाद साहिल जागलान है, एक बच्चा है, उसने जो है हरियाणा केसरी का खिताब जीता है, ये इम्पोर्टेंट बन जाता है जी। साहिल जागलान ने बाल हरियाणा केसरी का खिताब जीता है। उसके बाद है एक सम्मान है संस्कृत में, संस्कृत साहित्य अलंकार सम्मान 2021, संस्कृत साहित्य अलंकार सम्मान 2021 देवी सहाय पांडे ने जो है इसको जीता है, संस्कृत साहित्य अलंकार सम्मान 2021 देवी सहाय पांडे। उसके बाद है नीरज चोपड़ा को स्विट्जरलैंड के लिए फ्रेंडशिप एम्बेसडर बनाया गया है, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखोगे, ठीक है। देश का नाम याद रखोगे जी, स्विट्जरलैंड, ठीक है। उसके बाद है जो पूरे के पूरे देश में जैसे स्टेट है उनकी इकोनॉमी जो है वो ग्रो करेगी, तो टॉप टेन के फास्टेस्ट ग्रोइंग स्टेट हैं जिनकी इकोनॉमी फास्टेस्ट ग्रो कर रही है, हरियाणा का उसमें कौन सा रैंक है, तो हरियाणा का उसमें रैंक है जी थर्ड। ओके, तो ये थी जी पूरे के पूरे दिसंबर मंथ की 2022 की हरियाणा की इम्पोर्टेंट करंट अफेयर, इम्पोर्टेंट है जी, ठीक है, thank you.